हाई आपको पूरा स्रीज बहुत ही अच्छे से बहुत ही बेस्ट एक्सराइज के साथ आपके साथ सेर किया है रेजल्ट आप देख सकते हैं मेरी बोड़ी पहले से बहुत ही ज्यादा हेल्दी स्लिम एंड पिट हो गई है तो आप भी इस तरह की बोड़ी एचीव कर सकते है ँसके लिए आपको चैणल को लाईक, सेर, सस्क्राइब कर लेना है सबसे पहले सीरीज को पूरा वन डे से फॉल्लो करना है अगर आप फरस्टाइम आया है चैणल पर, मैंने बहुत ही ज्यादा अपने आपको श्लिम कर लिया है, बहुत ही अच्छे से फिट कर लिया है अच्छी सी डाइट रखिए हेल्दी चीजे खाईए एंड फिट रहिए इसके पहले मैंने 10 मिनिट का वाम आप करती हूं जैसा मैं पहले ही बताती हूं आपको कि मैं बॉड़ी वाम आप के बाद ही एक्सराइज स्टार्ट करती हूं तो आपको भी अपनी बॉड़ी को वाम सेट में करेंगे पला हैं आप ही यह अराम से बहुत अच्छे से हम अपने घर पे रहके एपने बोड़ी भीट को अकर सकते हैं अपनी इस्टली को में खाला को सकते हैं इसलने के पासे अने एक्सराइज एयों । करेंगे यह बहुत ही अच्छी बहुत ही बेस्ट मोस्ट इंपॉर्टली बहुत ही यूसफुल है आपके बेट को रिड्यूस करने के लिए आपके बैली फैट को कम करने के लिए फाइब टेन सेकेंड बैस लेने के बाद हमने इस्ट एक्सराइज पर जाएंगे जो है हेल टच यह भी बहुत ही अच्छी एक्सराइज है आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देती है साइट बैली फैट को कम करने के लिए जिस तरह से आप देख रहे हैं इस तरह से आप अपने सीर को हलका सा ओपर के तरफ उठा के रखेंगे जैसे हम करते हैं उस तरह से अगर आप इस हील टच एक्सराइज को करते हैं एक क्रण्च बे में बॉड़ी को लाके तो बहुत अच्छा रिजल्ट देती है कि अब हम पाइब टू टैन सेकेंट का रश लेंगे उसके बाद हम नेस्ट एक्सराइज पे जहेंगे जो हैमारा लेग रइस क्रंच चזה कि यह भी बहुत बहुत अचिए मैसे लेग रईfish क्रंच लिए कि बहुत ही बैस्ट एक्ससाइज गाइस बहुत ही बैस्ट एक्ससाइज है आपके पैली फैट को कम करने के लिए बस ध्यान रहें जब आप अपने बॉड़ी को ऊपर की तरफ आपने लेक को पूल कर रहे हैं तो अपनी बॉड़ी को अच्छे से मैट पे प्लैट रखें इसके भी हम 25 राउंड के फाइट सेट करेंगे 5-10 सेकेंड रेश लेने के बाद हम नेस्ट एक्सरसाइज बिजाएंगे जो है नीट यह भी बहुत ही अच्छी बहुत ही बैस्ट है मैंने एक्टी सिरीज में इस एक्सराइज को बहुत बार आपके साथ सेयर किया है यह भी बहुत अच्छा रजल देती है कि बैली फैट को कम करने के लिए बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है साथ ही साथ आपके कोर को स्ट्रॉंग करने के लिए मुसल्स को स्ट्रॉंग करने के लिए आपके बेट रिड्यूस के बाद आपकी इसको इसकी जोत ही हमारी उसको अच्छे से प्रॉपर टाइट रखने के लिए भी बहुत जरूरी है कि आप कोर को स्टॉंग करने वाली मसल्स को आ करने वाली इक्सरसाइब साथ करते रहें इससे आपकी बॉडी होती है साती सा साथ फिट रहती है इसकी ऍपर टॉल्च रहती हें अच्छी रह दियू उफिड नहीं होते हैं यह भी बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है गाइस मैंने आपको बहुत बार यह एक्सरसाइज शेयर किया है यह भी बहुत ही अच्छी बहुत ही बैस्ट है मेरा मैट इस में थोड़ा सा स्लिप हो रहा था इसलिए मैं थोड़ा सा रूख रूख के कर रहे थी आप अच्छे से फ्लैट पोजीशन में आके अपने मैट पर बिल्कुली केरफुल हो के करें नेस्ट है हमारा हीप डिप मोस्ट इंपोर्टन औल सीजनल फेबरेट मेरी एक्सराइज और आवर ग्लास बोड़ी अचीब करने के लिए मैंने इसको आपको इस स्रीज में बहुत बार सेहर किया बहुत बार बताया है आप इसको करके देखिए आपको बहुत ही अच्छा बहुत ही पैस्ट रिजिल्ट देखने को मिल लेगा अगर आप फावर ग्लोस बाड़ी इचीब करना चाहते हैं तो बहुत अच्छा आपकी बोड़ी का सीप आने माला इससे साइड बैली फैट भाजल खतम होता है नेस्ट है हमारा क्रंचिस क्रंचिस भी बहुत ही यूसफुल होनी वाली है अब इसके भी 25 सेट के 5 ब्राउंड करेंगे सबी एक्सेसाइड बहुत ही बेस्ट हैं बहुत ही अच्छी हैं बहुत ही यूसफुल है गाइस उमीद कर रहे हूं आपको यह सीरीज बहुत पसंद आई होगी नेस्ट है हमारा सिंगल लेग क्रंचिस यह भी बहुत यूसफुल बहुत इंपोर्टन बैली फैट को कम करने के लिए बैस्ट एक्सेसाइज है अगर आपने सीरीज को फॉलो किया है तो आपका भी बेट लॉस हुआ होगा आपकी बैली फैट भी कम हुए होगे अगर आप आपने रергलर बैसेज पर अच्छे से एकसराइज किया होगा है मेरे सासाथ उम्मिद कर रही हूं जितने लोग एकसरीज को फॉलो किया ₹ज गया है उन्हों ने एकसरेसाइज जरूर किए होगी तो कमेंड में ज़रूर बताएगा आप लोगोंने कितना वेट कम किया अप tech को कंधे ऐसाथ कभी कातें की बाने केँअ अपके अग्त्रीपया निखार को टाहरा है ऐनने के लिए बहुत ही अच्छी मैने आपके साथ के लिया है आपके लोगों के साथ तो चैनल को सिस्क्राइब कर लिजिएगा नेस्ट है हमारा लेग राइसिस यह भी बहुत ही अच्छी है बहुत ही बेस्टेक साइज है बहुत ही अराम से आप घर पे रहके ही एक गंटे डेड़ गंटे दो गंटे जितना भी आप ताइम दे सकें आप अपने बेट को कम करने के लिए बहुत ही अराम से घाईस आप एक अच्छी हेल्दी डाइट के साथ आप अपने बेट को कम कर सकते हैं आपनी belly fat को कम कर सकते हैं अपने आपको slim healthy fit रख सकते हैं सभी exercise करने से पहले body warm up करना है exercise के बाद हमें 5-10 minute का cool down करना है जिसके लिए मैंने child poses करती हूँ कोब्रा stretching करती हूँ sean poses करती हूँ यह में relaxing poses में अपने body को रखती हूँ एक्सरसाइज से पहले अपने body को warm up करना एक्सरसाइज के बाद cool down करना है hydrate रखना है और अपनी diet को अच्छा रखना है आप घर बैटे ही आप अपने body को slim fit and fine रख सकते हैं उम्मिद कर रहे हूँ गाई श्रीज अच्छी लगी होगी आपने भी मेरे साथ इसको enjoy किया होगा अपने आपको fit रखने के लिए exercise किया होगा most important कमेंट में बताना ना है तो इसका series weight loss में है playlist में आप जाकर check कर सकते हैं मेरी body का result में आपको दिखाती होगा इस first video देखेगा और आज की वीडियो देखेगा बहुत ही amazing result आया है मेरा value fat एक तम से कम हो गया है देख सकते हैं जह सकी बहुत ही कम हो गया बिल्कुल fit and fine हो गया इस time आप भी इस तरह से कर सकते हैं बस honesty के साथ आप series को follow करिएगा मिलते हैं next video में next series के साथ thank you bye bye take care